सो, आप अपने इंस्टीट्यूशन में छः या साढ़े छः बैंड ले रहे हो रीडिंग में, तो कई बार पेपर में जाके ऐसा क्या हो जाता है कि आपका स्कोर 5.5 या 5 रह जाता है। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स देखे होंगे आपने आपकी क्लास में जिनका स्कोर छः साढ़े छः आराम से आ रहा होता है रीडिंग में, बट पेपर में जाके उनका स्कोर कम हो जाता है 5 या 5.5। तो ये क्यों है? There is just one major reason, सिर्फ और सिर्फ एक रीज़न है इसके पीछे, और वो है कि आप पेपर में जाके ऐसा क्या करते हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि नर्वस हो जाते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है, वहाँ पे जाके स्ट्रेस लेने लग जाते हैं, वहाँ के एटमॉस्फेयर में जाके कंफर्टेबल नहीं हो सकते वो। वहाँ पे जब आप रीडिंग सॉल्व कर रहे होते हो तो टीचर्स बोलते हैं half an hour left, ten minutes left, five minutes left, आधा मिनट रह गया, हम तो शीट दे दे। तो आप वहाँ पे टाइम का, स्पेशली टाइम का प्रेशर ले जाते हो। रीडिंग की ही बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम जो प्रॉब्लम आती है वो रीडिंग में ही आती है टेस्ट में। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि टेस्ट में जाकर आपको क्या करना पड़ेगा ताकि बढ़िया स्कोर ले सको। लिसनिंग से स्टार्ट करते हैं। लिसनिंग पे अगर एक, दो, तीन या चार क्वेश्चन मिस भी होते हैं, स्पीड अगर सपोज करो आपको तेज भी लगती है तो छोड़ दो, लीव देम, है ना। ज़रूरी नहीं है कि आपको उसी के ऊपर बैठा रहना पड़ेगा। बहुत बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन मिस हो जाते हैं, लेकिन आप उसका स्ट्रेस ले लेते हो कि हाय मेरे तीन रह गए, हाय मेरे तो चार रह गए, पाँच स्किप हो गए, बाकी भी तो पड़े हैं ना, बाकी भी ध्यान से देखो, बाकी कितने पेंडिंग है, अभी चार सेक्शंस और पेंडिंग है आपके। जब आपके कम मार्क्स आते थे स्कूल में तो आपको पेरेंट्स क्या बोलते थे, चलो ठीक है जो हो गया छोड़ दो, अब नेक्स्ट पेपर नहीं ख़राब करना, अगर ये पेपर आपका अच्छा नहीं हुआ तो नेक्स्ट पेपर नहीं ख़राब करना। वही चीज़ अगर दो तीन स्किप भी हो गए ना, छोड़ दो उस चीज़ को, वापस नहीं ना रिकॉर्डिंग चला सकते, आगे बढ़ जाओ और बिल्कुल काम रहना वहाँ पे जाके, क्योंकि सबसे मेन चीज़ ये है कि आप वहाँ पे कितने काम होके पेपर करते हो। स्ट्रेस में पेपर करोगे, आपको भी पता, आपने बंदे ऐसे भी देखे हैं जो कि स्ट्रेस में जाके पेपर देते हैं और उनका स्कोर कभी कभी नहीं आता, और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी आपने देखे हैं जो कि बिल्कुल ऐसे चिल मूड में जाते हैं और बढ़िया स्कोर ले लेते हैं। Now what about reading? Reading में जाके सबसे पहले चीज़ देखना है कि ईजी पैसेज कौन सा है। अभी आप बोलोगे कि वो कैसे पता चलेगा, तो उसको ढूंढने के दो तरीके हैं। पहला तो ये क्वेश्चन की जो हेडिंग है आपकी वो है ना, कि वो किसके रिलेटेड है, कोई स्टोरी है कि कोई रिसर्च के ऊपर है कि कोई हिस्ट्री के ऊपर बोरिंग सा टॉपिक है। बोरिंग सा टॉपिक आप छोड़ सकते हो, ठीक है। कोई ऐसे स्टोरी वगैरह है तो वो आप करो, पहले सॉल्व करो, पहले अटेम्प्ट करो। This is the first method. अभी सेकंड क्या है, जिस पैसेज में आपका फेवरेट क्वेश्चन टाइप पड़ा है वो पहले करो। आपके ट्रू फॉल्स और लिस्ट ऑफ हेडिंग बढ़िया है, वो वाला पैसेज ढूंढो जिसमें ये वाले क्वेश्चन हों, ठीक है। इजी पैसेज पहले करना, फिर इंटरमीडिएट, और जो ट्रिकी वाला होता है वो लास्ट में करना। वो पहले करोगे, ज़्यादा टाइम उसके ऊपर आप लगा दोगे, और जो इजी वाले हैं, हाई मेरा तो थर्ड पैसेज रहेगा, बहुत ईजी सीगा, वो रह जाएगा। जस्ट एक या दो मिनट में पता चल जाता है कि ईजी पैसेज कौन सा है। अभी राइटिंग की बात करते हैं। देखो सबसे बड़ी मिस्टेक स्टूडेंट क्या करते हैं, मैं वो बताऊंगा। देखो दो चीज़ें होती हैं, pre writing and post writing, है ना। प्री राइटिंग में आप क्या करो, जस्ट देखो आपके आइडियाज़ क्या क्या हैं। आपको स्टेटमेंट मिल गई, आपको पता है ठीक है ये ये आइडियाज़ हैं। पहले अपने पेपर की जो आंसर शीट है उसके ऊपर या फिर क्वेश्चन पेपर के ऊपर लिख लो शॉर्ट फॉर्म में कि हाँ ये बीपी वन के ये दो आइडिया बताऊंगा, बीपी टू के ये दो आइडिया बताऊंगी, ठीक है, ये लिख लिए, ये आपकी स्क्रिप्ट रेडी होगी। उसके बाद अगर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर आपको अच्छे से आते हैं तो साइड में चाहे मत लिखना, डायरेक्ट स्टार्ट कर देना। अगर नहीं आते तो आप वहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिख देना ताकि बाद में आप उनको यूज़ कर सको। और एटलीस्ट थ्री टाइम्स, तीन बार स्टेटमेंट रीड करो, फिर जाके आपको समझ में आएगी और फिर अटेम्प्ट करने का भी फ़ायदा है। और डिमांड ज़रूर देख लेना, क्वेश्चन में पूछा क्या है, जो क्वेश्चन है ना, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पूछे हैं वो बताओ, अगर रीज़न भी पूछा है तो वो भी बताओ, अगर बोला है कि एग्जाम्पल भी दो, उसमें रेलेवेंट एग्जाम्पल दो, तो भाई देनी ही देनी है। टास्क वन की बात करें, अगर आपको बिना ईयर्स वाले चार्ट आ रहे हैं तो उसमें कुछ सेंटेंसेस जैसे मैक्सिमम मिनिमम यूज़ कर सकते हो as compared to respectively followed by, या फिर और कई तरह के सेंटेंसेस हैं, ठीक है। और कुछ सेंटेंसेस अपने जो पेट सेंटेंसेस हैं वो रखो आप अपने दूसरे चार्ट्स के लिए जिसमें ईयर्स आते हैं। और राइटिंग करने के बाद proof reading is must, proof reading ज़रूर करना, ये ज़रूर देखना कि भाई कोई कॉमे वगैरह की मिस्टेक तो नहीं रहेगी, क्योंकि ये चीज़ें आपको हमेशा ही प्रूफ रीडिंग में पता चलेंगी, ठीक है। प्रूफ रीडिंग इज मस्ट. जिनका भी एग्जाम है all the best. Thank you for watching. I hope थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको मिली हो। Keep loving and keep supporting.